दोस्तों आप सभी का एक बार फिट से स्वागत है यूटूब चैनल में विरे की नियूस नहीं रहे वालीवर्ड अबनेता रिशी कपूर 67 साल की उम्र में मॉंबई में निधन दोस्तों जो अबनेता रिशी कपूर थे वो उनका आज निधन हो गया है आप इस वीडियो को लाइक कर दें सेर कर दें वैसे ही निधनी जानकारी के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें वार्तिय फिल्म इस्ट्री के लिए ये हपता एक बुरे सपने की तरह चल रहा है बदोबार को सांधार कलाकार औरिफान खान ने दुणिया को अलविदा कहा और अब गुरबार को देघज अविनेता रिसी कपूर का निधन हो गया है बदोबार को ही रिसी कपूर को मॉंबई के एक अश्टाल में I.C.U. में भरति कर आया गया और गुरवार को भाय दुनिया छोड़ कर चले गए रिसी कपूर 60 साल के थे और कैंसर से पीड़ित थे रिसी कपूर के दोस्त रिस्तेदार और सुपरिस्टार अनिताब बच्चन ने गुरवार को ट्विट कर रिसी कपूर के निधन की जानकारी दी उन्होंने लिखा बो गया रिसी कपूर गये अफी इनका निधन हुआ है मैं तूटा हुआ हूँ कपूर परिवार की ओड से रिसी कपूर के भाई रडधीर कपूर ने भी निधन की जानकारी दी रिसी कपूर को बुद्वार को उनके परिवार ने हैच एन रिलाइंस अस्टाल में वर्ती कराया गया बुद्वार को रिसी कपूर को सांस लेने में तकलीब आई थी जिसके बाद उने अस्टाल ले जाया गया इस दोरान रिसी कपूर की पतनी नितो सिंग भाई रड़धीर कपूर समयत फरवार के अन लोग भी मेजूद थे कपूर खांदान की ओर से संदेश जारी बताए गया है गुरवार को 8.45 बजे रिसी कपूर ने अन्तिब सांस ली वो लीक्यूमिया नामत बीमारी से पिछले दो साल से लड़ रहे थे हस्ताल ने उनके लिए अखरी दम तक कोशिश की पिछले साल वो जब विदेश इलाज करवा कर बापस आये थे तो काफी खुश थे हर किसी से मिलना चाहते थे लेकिन बीमारी दूर नहीं जा सकी 29 अपरैल को हिंदी सिनेमा ने एक्टर इर्फान खान को खोया था अब इर्फान खान के निधन के एक दिन 32 अपरैल को रिसी कपूर अलविदा कहे गए बैक टू बैक दो दिगज अविनेताओं को गवा देने वाले फिल्म विश्टी के लिए बहुत वड़ा ज़टका है निधन के सबसे बड़े परिवार कपूर खानदान के चिराग रिसी कपूर ने अपनी परवार की रह पर चलकर फिल्मों में किसमत माजमाई 1973 में फिल्म बावी के साथ उन्होंने फिल्म में डेव्यू किया था तब से लेकर आज तक बहे हर किसी के दिलों पर राज कर रहे थे हाला कि 1970 में राज कपूर की फिल्म मेरा नाम जोकर में रिसी कपूर एक वाल कलाकार की भूंका में नजर आ चुके हैं वोलिवर्ड की सबसे वड़ी फैमली यानि कपूर खांदान में रिसी कपूर का जन्म 4 सितंबर 1952 को हुआ था बावी दा बावडी प्रेम रोग 102 नौन आट मुल्क समयत सैक्डो ऐसी फिल्मे थी जिसमें रिसी कपूर ने सांधार काम किया था उन्होंने हर किसी को अपना दीवाना बनाया फिर चाहें वो रोमांस वाली फिल्मे हो या फिर एक्शन वाली इस वीडियो को लाइक उसीड जरूर कर दें अपने दोस्तों के साथ चैनल को सब्सक्राइब कर दें